नमस्कार दोस्तों, मैं Anand Chauhan आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं एक नए वीडियो में। तो दोस्तों आज हम हिंदी में तत्सम और तद्भव का दोस्तों पार्ट टू लेकर आए हैं। जैसा कि आप सभी को पता है कि हिंदी में दोस्तों हमने तत्सम तद्भव के दोस्तों पार्ट वन में थ्योरी क्लासेस को पढ़ा था। उम्मीद करते हैं वो वीडियो आप लोगों ने तत्सम तद्भव का जो पार्ट वन है वो क्लास को आप लोगों ने जरूर देखा होगा। तो आज हमने आपको लेकर आए हैं इसका पार्ट टू, और मैंने आपको दोस्तों इसके पार्ट वन में बताया भी था कि हम इसके पार्ट वन में सारी थ्योरी को कंप्लीट करेंगे, जो भी आपके तत्सम तद्भव हैं उनको याद करेंगे। भाई मैंने आपको सारे पॉइंट्स बताए थे, याद करने के तरीके, याद करने की टिप्स एंड ट्रिक्स भी बताई थी कि हम तत्सम और तद्भव को कैसे पहचान सकते हैं। और इसी के साथ साथ हमने आपको तत्सम तद्भव के प्रकार के बारे में, देशज शब्दों के बारे में, विदेशज शब्दों के बारे में, अर्थ की दृष्टि से आपको बताया था कि आपके जो शब्द विचार होते हैं कितने प्रकार के होते हैं, दो बताए थे आपके, सार्थक और निरर्थक बताए थे आपके। और मैं, मैंने आपको इसी के साथ साथ आपको देशज शब्द और विदेशज शब्दों के बारे में भी बताया था, और वही संकर शब्दों के बारे में भी मैं इन पर सारी चर्चा ऑलरेडी आप लोगों को बता भी चुका हूँ। ये सारी जो चर्चाएं हुई थी वो हमने पार्ट वन में की थी। उम्मीद करते हैं वो वीडियो आपको पसंद आया होगा। और जिस भी भाई ने वो वीडियो नहीं देखा तो पार्ट वन दोस्तों प्ले लिस्ट में जाकर उस क्लास को जरूर देख लीजिएगा। आज हम क्या करेंगे, पार्ट वन में हमने जितना पढ़ा जितना सीखा वो अपने आप में पर्याप्त था। तो आज हम इसके प्रैक्टिस के बारे में आप लोगों से चर्चा करेंगे भाई, ठीक है। आज हम आप लोगों के लिए लेकर आए टोटल 80 क्वेश्चंस हैं। तो क्वेश्चन नंबर एक से लेकर क्वेश्चन नंबर 80 तक के जो क्वेश्चंस होंगे वो तत्सम तद्भव के हैं। और ये RWA Ankit Bhati sir की बुक का ही सॉल्यूशन करवा रहा हूँ मैं। तो इसी बुक में आपकी टोटल 80 क्वेश्चंस दिए गए, वो सारे क्वेश्चंस आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम के आए हुए क्वेश्चंस होंगे, ठीक है भाई। तो आप लोग सभी उन क्वेश्चनों का आंसर करेंगे। उम्मीद करते हैं आप लोगों ने भाई तैयारी अच्छे से की होगी, तत्सम तद्भव की प्रैक्टिस भी अच्छे से कर ली होगी। तो चलिएगा दोस्तों, हम बिना टाइम वेस्ट के अपने सेशन को स्टार्ट करते हैं। और सेशन को स्टार्ट करने से पहले इतना ही कहना चाहूँगा कि यदि आपको वीडियो पसंद आए तो भाई वीडियो को लाइक करके जरूर जाइएगा और एक छोटा सा प्यारा सा कमेंट जरूर कर देना ताकि आपको क्लास कैसी लगी है। बस इससे क्या है दोस्तों, हमें एक मोटिवेशन मिलता रहेगा जिससे हम आप लोगों के लिए कुछ ना कुछ बेहतर करने का प्रयास करते रहेंगे। तो चलिएगा दोस्तों, बात करते हैं अपने आज के पहले क्वेश्चन से। तो भाई क्वेश्चन नंबर एक आपकी मोबाइल की स्क्रीन पर आ चुका भाई। तो सभी लोग क्वेश्चन नंबर एक का आंसर करेंगे भाई। और भाई ऐसा इसमें से कोई भी क्वेश्चन नहीं होगा जो मैंने आपको बताया ना भाई, थ्योरी क्लासेस में जो पढ़े थे वो सारे क्वेश्चंस आपके वैसे ही क्वेश्चंस आपको यहाँ से देखने को मिलेंगे, ठीक है भाई। कह रहा है कि मेरे पड़ोसी का घर बन रहा है और इसलिए उसे बहुत सी ईंटें मंगवाई हैं। भाई देखो ईंट, अब आप यहाँ से एक चीज़ देख रहे हो कि जो ये ब्रैकेट में जो पॉइंट दिया गया है ईंट वाला, हमें क्या करना भाई, इसका क्या बताना भाई, क्वेश्चन में पूछा गया तत्सम शब्द बताना है। हमें ईंट का क्या बताना भाई, तत्सम शब्द बताना। देखो क्वेश्चन में अभी हमेशा देख लेना, क्वेश्चन को जल्दबाजी में बिल्कुल भी मत करना, क्योंकि भाई इस बार जो यूपीपी का एग्जाम हुआ था भाई काफ़ी लोगों को, भाई मैं अपनी ही बता रहा हूँ कि आते हुए क्वेश्चंस भी दोस्तों एग्जाम हॉल में गलत हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि एक तो भाई ऊपर से एग्जाम का प्रेशर रहता है और दूसरा साथ ही साथ उसमें टाइमिंग का प्रेशर हो जाता है कि भाई समय नहीं मिलता है। तो ऐसे में क्या होता है, क्वेश्चन को गलत कर देते हैं जल्दबाजी में। ये सबके साथ कंडीशंस होती है, चाहे मैं हूँ या आप हो, भाई सभी के साथ ये कंडीशंस होती हैं, लेकिन हमें इस कंडीशन से बचना है दोस्तों, ठीक है। अब भाई इसमें क्या पूछा, तत्सम रूप पूछा है। तो ईंट का तत्सम रूप मैंने क्या बताया था कल की क्लास में, भाई ईंट का क्या होता है भाई, इष्टिका बताया था। इष्टिका भाई अक्ष भी तो नहीं होता, गंडक होता नहीं, रेट नहीं होता। तो ईंट का भाई तत्सम रूप क्या होगा भाई, इष्टिका होगा, ऑप्शन नंबर बी। और जो लोग बी आंसर दे रहे हो बिल्कुल सही आंसर दे रहे हो, आपने बिल्कुल सही जवाब दिया है इष्टिका, और बिल्कुल आसान सा था। और आप देख भी सकते हो कि यही क्वेश्चन आपके 20 फरवरी 2024 को फर्स्ट शिफ्ट में एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। तो ईंट का तत्सम क्या होगा मेरे दोस्त, आप कहोगे सर इष्टिका हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे चलते भाई, सभी लोग आंसर किया करो भाई, ठीक है भाई, सभी लोग आंसर करेंगे भाई, ठीक है। अब देखो इसमें कह रहा है कि हमें हमेशा सबकी अच्छाई देखनी चाहिए, उनके अवगुण। अवगुण को मतलब जानते हो, अवगुण को हम क्या बोलते हैं भाई, इसी को कहते हैं अवगुण। अवगुण, अवगुण को हम क्या बोलते हैं, अवगुण। एक होते हैं गुण और दूसरे क्या होते हैं, अवगुण, ठीक है भाई। अवगुण को भी क्या बोलते हैं, अवगुण कहते हैं। तो इसका भी ये अर्थ है सेम, जैसे अवगुण आपको समझ में नहीं कि अवगुण क्या होता है भाई, अवगुण होता है अवगुण, यानी कि बुराइयां, ठीक है भाई, अवगुण नहीं। अब मैं आपको यहाँ से ऑप्शन दिखाता हूँ भाई। अब ये भी क्वेश्चन आपके 2024 एग्जाम में आया था भाई, ठीक है भाई। ये रहे इसके ऑप्शन, ये रहे इसके ऑप्शन भाई। देखो मैंने अभी आपको अवगुण का क्या बताया था भाई, अभी देखो मैंने आपको लिखकर भी बता दिया भाई क्या होता है अवगुण। अवगुण का मैंने अभी देखो क्या बताया था, शब्द, बात, आचरण या अवगुण। तो आप कहोगे सर आपने तो अवगुण बताया था, तो यही तो होता है। तो अवगुण क्या है दोस्तों, ये इसका तत्सम शब्द है। और यदि मैं इसके तद्भव की बात करूँ तो इसका वो क्या बना दिया था आपको सर, अवगुण बना दिया था। तो अवगुण का क्या होता है, अवगुण होता है। उम्मीद करते हैं समझ में आ गया होगा। चलिएगा भाई अगला क्वेश्चन देखो भाई, क्वेश्चन नंबर तीन कह रहा है कि दिए गए शब्द का निरर्थक शब्द बताइए। निरर्थक शब्द जानते हो क्या है, निरर्थक शब्द जानते हो क्या होता है, मतलब जिसका कोई अर्थ ही ना हो भाई। जो अर्थ स्पष्ट करता है वो आपका सार्थक होता है, और जो कोई मतलब जिसका कोई अर्थ ही नहीं है वो कैसा होता है, वो बिल्कुल मतलब निरर्थक होता है, उसका कोई अर्थ ही नहीं है। जैसे कि चाय वाय पी लीजिए। अब भाई आपने कहा भाई चाय वाय हो जाए, भाई चाय तो शब्द होता है लेकिन वाय कोई शब्द ही नहीं है भाई, है ना। उन्होंने कह दिया भाई, उन्होंने कह दिया भैया कि मतलब पानी वानी लाओ, पीने के लिए थोड़ा सा पानी वानी लाओ। अभी पानी तो शब्द होता है लेकिन वानी कोई शब्द ही नहीं, तो पानी क्या सार्थक शब्द है और वानी क्या निरर्थक शब्द है। अब जैसे कि इसमें पूछा है कि बताइएगा कि दिए गए वाक्य में निरर्थक शब्द की पहचान करें भाई। देखो कह रहा है कि तुम दोनों कब से खटर पटर कर रही हो, मतलब खटर तो होता है लेकिन पटर कोई मतलब इसका कोई अर्थ ही नहीं है। तो भाई इसमें से खटर पटर, तो भाई खटर पटर है या दोनों है, कब है या चुप है, तो भाई निरर्थक शब्द पूछा तो क्या होगा भाई, खटर पटर हो जाएगा। बिल्कुल सही जवाब दे रहे हो भाई, बी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है। बीस फरवरी 2024 की सेकंड शिफ्ट में ये आया था।
मतलब देखो ऐसा है कि शब्द विचार में आपके तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज, सार्थक, निरर्थक, विकारी, अविकारी और आपके संकर शब्द, यहाँ से क्वेश्चंस पूछता है एग्जामिनर। अब ये मत सोचना कि सर तत्सम तद्भव से नहीं आया, क्या पता आपको सार्थक, निरर्थक, देशज, विदेशज से पूछ ले, लेकिन ये टॉपिक है तो शब्द विचार का ही। और मैंने आपको शब्द विचार में आपको तत्सम, तद्भव, सार्थक और निरर्थक, देशज, विदेशज, रूढ़ शब्द, यौगिक शब्द, योग रूढ़ शब्द, सबकी पहचान का तरीका मैंने बहुत अच्छे से समझाया है। और मुझे नहीं लगता कि इससे बेहतर कुछ और भी मैं अपने आप में समझा पाऊँ आप लोगों को। भाई इतना अच्छे से समझाया तो वो पार्ट वन देख लेना। अब यदि पार्ट वन नहीं देखोगे तो समझ में बिल्कुल नहीं आएगा, क्योंकि ये प्रैक्टिस हो रही है जिन्होंने पार्ट वन को देखा है उनके लिए। आगे चलते हैं भाई, क्वेश्चन नंबर चार कह रहा है कि दिए गए वाक्य में तत्सम शब्द का चयन करें। भाई देखो हमें तत्सम शब्द बताना है। कह रहा है कि भिखारी को दे दो। भाई भिखारी को क्या दोगे भाई, भ्रमर दोगे क्या? भाई नहीं देंगे। भू दोगे क्या? भाई कोई अर्थ ही स्पष्ट नहीं हो रहा। भाई बताओ क्या होता, मैंने आपको क्या बताया था भाई। देखो भिखारी को हम भिक्षुक कहते हैं, तो भिखारी को भिक्षुक थोड़ी दोगे भाई, क्या दोगे आपको सर हम भिखारी को भिक्षा देंगे। और भिक्षा में आप जानते हो क्या होता है, भिक्षा का तद्भव बनाएंगे तो क्या होगा भाई, भीख होता है। क्या होता है, भीख होता है। और मैंने जब आपको पार्ट वन में बताया था कि जो छा छत्री वाला शब्द होता है यह सदैव तत्सम होता है, और छा का दोस्तों खा कर देने से ये तद्भव भी हो जाता है। तो ये तो आपका क्या होता है, तो आपको सर ये तो तत्सम हो जाता है और छह में खा शब्द जोड़ देने से ये तद्भव बन जाता है। क्या बन जाता है, तद्भव। तो भिक्षा का तद्भव की यदि हम बात करें तो भिक्षा का तद्भव हो जाएगा भीख। उम्मीद करते हैं आपको बात समझ में आ गई होगी। तो भाई आप बात समझ में आ गई तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना भाई, लाइक कर देना भाई। आपका एक एक लाइक जो होता है यही तो हमारे लिए बेहतर, मुझे बेहतर बनाता रहता है, जिससे मैं आपके लिए हमेशा जो कंटेंट है वो अच्छा कंटेंट दूं और चीज़ें आपको समझाता रहूं। चलिएगा भाई अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर पाँच। क्वेश्चन नंबर पाँच में दिया गया है कि इसमें से भी आपको तत्सम रूप पहचानना है। आप सभी को यहाँ भाई यहाँ जो है ये आपको मैंने क्या बताया था, जहाँ कहीं पर भी आपको यदि चंद्र बिंदु शब्द लगा मिल जाए वो प्रायः तद्भव शब्द होता है। जहाँ कहीं पर भी तद्भव शब्द में जो चंद्रबिंदु वाला शब्द होता है वो तद्भव होता है। अब देखो यहाँ, यहाँ से जाने के लिए कहा गया तो यहाँ का हमें तत्सम बनाना है। यहाँ का हमें क्या बनाना है मेरे दोस्त, तत्सम बनाना है। तो यहाँ के लिए क्या बताया था मैंने आपको भाई, पार्ट वन में मैंने लिखाया भी है, आपको बताया भी था अत्र। अत्र भाई क्या होता है, ये तत्सम शब्द होता है और अत्र का तद्भव होता है यहाँ। अत्र का तद्भव क्या होता है, यहाँ होता है। उम्मीद करते हैं समझ में आ गए, आ गया होगा। तो ये क्या होगा भाई, अत्र हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है। तो इसका तत्सम क्या होगा, यहाँ अत्र हो जाएगा, अत्र का तद्भव यहाँ। अगला क्वेश्चन देखो भाई, क्वेश्चन नंबर छः। क्वेश्चन नंबर छः में दिया गया है कि दिए गए वाक्य में रेखांकित शब्द का तद्भव। भाई आप ये देख रहे हो जो गोस्वामी शब्द है, जो ये गोस्वामी शब्द है ये कैसा शब्द है, तो ये तत्सम शब्द है। हमें इसका तद्भव शब्द बताना है।
ये आपका जो गोस्वामी शब्द है ये आपका तत्सम है, हमें इसका तद्भव बनाना। तो गोस्वामी, गोस्वामी, और मैंने आपको एक ट्रिक भी बताई थी आपको तत्सम पहचानने के लिए, जहाँ कहीं पर भी आपको आधा, ये आपका 99% कंडीशन होती है, आधा वर्ड, आधा वर्ड यदि आपको मिल जाए तो वो कैसा होता है, वो तत्सम शब्द होता है। कैसा शब्द होता है मेरे भाई? आप कहोगे सर वो तत्सम शब्द होता है, लेकिन ये कितने परसेंट कंडीशन में? 99% होता है। 100% नहीं कह सकते हो कि कुछ कंडीशंस में आधा वाला वर्ड भी तद्भव ही होता है, लेकिन 99% तत्सम होगा। तो यहाँ पे देखा कि गोस्वामी, गोस्वामी को क्या बोलते हैं भाई? आप कहोगे सर गोस्वामी का यदि हम तद्भव बनाएंगे तो गोस्वामी का तद्भव बन जाएगा गुसाई। बिल्कुल सही जवाब दे रहे हो भाई, ऑप्शन नंबर सी। यदि आपने सी आंसर दिया है तो बिल्कुल सही दिया है, ठीक है भाई। अब मैं गुण की बात करूँ तो गुण का हो जाएगा गुण। कहते हैं भाई उसके गुण तो देखो भाई, गुण कह दें कि गुण। ग्राहक है भाई किसको बोलती? ग्राहक को। ग्राहक का मतलब तत्सम बनाएंगे तो क्या हो जाएगा भाई? ग्राहक हो जाएगा, ठीक है भाई। चलिएगा भाई आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर सात। दोस्तों आप लोगों को मैं बता दूं यहाँ पे टोटल 80 क्वेश्चंस हैं और इन 80 क्वेश्चनों में से आपने कितना स्कोर किया है तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और वीडियो के यदि आप शुरू से लेकर लास्ट तक देखोगे तभी चीज़ें समझ में आएंगी, ठीक है। तो अपना स्कोर हमें कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपने पार्ट वन में जो सीखा है उसका जो परफॉर्मेंस है वो पार्ट टू में आप लोगों का कैसा रहा। कह रहा है कि दिए गए शब्द में उचित देशज और विदेशज शब्द का चयन करें, मतलब इनमें से आपको देशज विदेशज शब्द को पहचानना है। क्या इतनी दौलत का जब अपने माता पिता को ही नहीं पूछता है, मतलब जनाब, फायदा, दावत या जवाब, इनमें से आपको देशज या विदेशज शब्द की पहचान करनी है। तो भाई वो क्या होता है भाई, देखो मैं आपको बता दूं, देशज विदेशज शब्द जो है ये आपका है दोस्तों फायदा। भाई क्या जनाब इतनी दौलत का जब वह अपने, भाई जनाब रखने से यहाँ पे भाई वाक्य को पढ़ने से कोई मतलब ही नहीं, मतलब कोई सेंटेंस ही नहीं बन रहा है। क्या दावत इतनी, भाई दावत नहीं होगा। क्या जवाब इतनी दौलत का, भाई नहीं। अब भाई इसमें फ़ायदा रख के देखो भाई कि क्या फ़ायदा है इतनी दौलत का। भाई दौलत का मतलब क्या होता है, या तो फ़ायदा होगा या नुकसान होगा। तो भाई यहाँ पे आप फ़ायदा लिख पढ़कर देखो तो ये वाक्य आपको सही से समझ में आ जाएगा कि क्या फ़ायदा इतनी दौलत का जब वह अपने माता पिता को ही नहीं पूछता है। तो ये आप जब पढ़कर बोलोगे तो आपको लगेगा कि हाँ ये बिल्कुल मैच खा रहा है इस लाइन से, समझ गए ना भाई। तो हमेशा ऐसे भी इस क्वेश्चनों को सॉल्व कर लिया करो। तो ऑप्शन नंबर सी फ़ायदा वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है, option number C is the right answer. बिल्कुल आसान क्वेश्चन था और अभी तक हमने सात क्वेश्चन कंप्लीट किए, उम्मीद करते हैं सात में से सातों आपके बिल्कुल सही होंगे। क्वेश्चन नंबर आठ, दिए गए रेखांकित शब्द का तत्सम बताना। भाई बंदर, मैंने बंदर का क्या बताया था बताओ भाई। भाई बंदर, और मैंने आपको तत्सम जो शब्द होते हैं वो सीधे आपके संस्कृत से लिए गए होते हैं। जो तत्सम शब्द होते हैं वो प्रायः आपके हमेशा देखना वो संस्कृत के ही सारे शब्द होते हैं। तो ये संस्कृत में बंदर को क्या कहते हैं, तो आप कहोगे सर वानर कहते हैं। क्या कहते हैं मेरे दोस्त?
आप कहोगे सर इसको वानर कहते हैं, तो ऑप्शन नंबर ए वाला विकल्प आपका बिल्कुल सही है, वानर कहते हैं भाई। ठीक है भाई, क्या कहते हैं भाई? वानर कहते हैं। उम्मीद करते हैं समझ में आ गया होगा। और भाई देखो दूसरी पहचान देखो तत्सम में, जहाँ कहीं पर भी आपको वाह, ये वाह वाला जो शब्द मिल जाए तो ये हमेशा आपका तत्सम होता है। ये भी चीज़ याद रखना, मैंने आपको पार्ट वन में ये सारी चीज़ें बता चुका हूँ, लेकिन फिर भी मैं पार्ट टू में आपको बता के चल रहा हूँ ताकि आपके जो माइंड की जो चीज़ें हैं वो हमेशा यादगार बनी रहें। ठीक है, चलिएगा भाई आगे चलते अपने क्वेश्चन नंबर नौ की ओर। क्वेश्चन नंबर नौ में क्या बोला गया है, कह रहा है कि यह उच्च कोटि के लेखक है। भाई देखो उच्च शब्द आ गया, भाई उच्च शब्द क्या है भाई, मैंने आपको बताया इसमें रेखांकित शब्द का मैं तद्भव बताना है। अब भाई देखो आधा वर्ण आ गया, तो आधा वर्ण मैंने क्या बताया था, हमेशा तत्सम होता है, तो इस उच्च का मतलब हमें बताना है तद्भव। उच्च, उच्च का मतलब उधर उधर तो होगा नहीं भाई, नहीं, नीचा तो होगा नहीं भाई, उच्च है या तो ऊपर होगा या तो ऊंचा होगा। तो उच्च कोटि का है भाई, उच्च कोटि का, तो उच्च के लिए आप ऊपर नहीं करेंगे भाई, आप इसके लिए ऊंचा करेंगे भाई। क्या करेंगे, ऊंचा शब्द बिल्कुल सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी। उच्च कोटि के लेखक है मतलब वो ऊंचे प्रवृत्ति के लेखक है, तो ऊंचा बिल्कुल सही जवाब होगा। और जो लोग डी आंसर दे रहे हैं भाई बिल्कुल सही जवाब दे रहे हो भाई। चलिएगा भाई इसी क्रम में चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर दस कह रहा है कि निम्नलिखित शब्द में आपको करना क्या है, तत्सम शब्द का सही अर्थ बताना है। ठीक है भाई, जब हम कठिन कार्यों को चुनौती के रूप में स्वीकार करते हैं तो उन्हें खुशी और उत्साह, ये उत्साह शब्द जो ब्रैकेट में दिया है हमें इसका तत्सम बनाना है भाई। उत्साह, उत्साह मतलब उन्हें खुशी और उत्साह को उत्साह से निष्पादित करते। तो उत्साह का मतलब जानते हो क्या होता है, उनके अंदर उत्साह, एक मोटिवेट यानी कि उत्साह को जागृत करना। भाई कहते हैं ना भाई, तुम्हें देखकर मेरे अंदर खुशी और उत्साह जागृत हो उठा। खुशी और उत्साह ये अपने आप में एक जोड़ा, मतलब खुशी और एक अंदर से एक उत्साह जागृत हुआ। उच्च नहीं होगा मेरे भाई, उपवास नहीं होगा और उत्थान भी नहीं होगा। तो उत्साह का क्या होगा भाई, उत्साह। बिल्कुल आसान सा था, आप पढ़कर भी इस क्वेश्चन का आंसर बड़े ही आसानी से बता सकते थे। तो ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ग्यारह। अब भाई देखो ये सारे क्वेश्चन आप देख पा रहे होगे कि सभी क्वेश्चन आपके 2024 के ही एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन हैं। अब जरूरी नहीं कि यही क्वेश्चन आएंगे, लेकिन आपका जो लेवल है वो ऐसा ही रहेगा। ठीक है, चलिएगा अब इसमें देखो क्या पूछा कि इसमें तद्भव रूप बताना है, हमें तद्भव रूप का सही विकल्प बताना है, किसका, गोमय का। तो गोमय एक कैसा शब्द है, ये आपका तत्सम शब्द है, हमें गोमय का तद्भव बताना है। तो गोसाई तो होगा नहीं, बताओ क्या गोमय का गोसाई होगा? आप कहोगे सर नहीं होगा। गोसाई का क्या था भाई, मैंने गोस्वामी बताया था। गोसाई ये तद्भव शब्द है, ये गोस्वामी होता है इसका तत्सम। ये तो आपका रिपीटेड है। ठीक है भाई, तो इसका क्या होगा भाई, गोमय, यानी कि गोमय हो जाना। भाई गोमय बोलते हैं गोबर को, क्या बोलते हैं, गोबर। तो भाई गोबर का क्या होगा भाई, गोबर इसका तत्सम, तद, तत्सम, तद्भव शब्द है, तो तद्भव रूप हो जाएगा गोमय। गोमय क्या है भाई आपका, ये तत्सम शब्द हो जाएगा।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित प्रश्नों में आपके चार विकल्प दिए गए, इनमें से हमें तत्सम शब्द की पहचान करनी है। भाई तत्सम शब्द किसका बताना भाई घड़ी का। घड़ी का तत्सम शब्द क्या होता है भाई? घोटक। भाई घोटक किसका होता है भाई? ये तो घोड़ा का होता है और घोड़ा का पर्यायवाची भी होता है। घटका भी घड़ा होता है, घटका क्या होता है? घड़ा होता है। और मैं घृत की बात करूं, घृत, घृत का मतलब जानते हो क्या होता है? घी का होता है। ये किसका होता है? घी का। तो भाई घड़ी का क्या होगा मेरे दोस्त? आपको सर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। घड़ी का क्या होता है भाई? घटिका होता है। घटका मीन्स क्या होती है भाई? घड़ी होती है। और ये देखो 2024 के एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही जवाब है भाई। क्या हो जाएगा? घड़ी का क्या हो जाएगा? घटका। और भाई ये घृत है जो घी वाला, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है भाई, इसको लगा लेना, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये एग्जाम में पूछा जा सकता है। ठीक है भाई, घोटक भी याद रख लेना और घड़ा भी। तो इसका आंसर होगा घटिका। घटका मीन्स घड़ी और घट मीन्स होता है घड़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है क्वेश्चन नंबर तेरह, दिए गए वाक्य में उचित देशज और विदेशज शब्द का चयन करें। कल उमा की, उमा की हाल में पेशी है, कल उमा की तारीख में पेशी है, कल उमा की इम्तिहान में पेशी है, या कल उमा की अदालत में पेशी है। भाई देखो पेशी कहाँ पर होती है? आपको सर अदालत में होती है, तो अदालत बिल्कुल सही जवाब है मेरे दोस्त। Option number D is the right answer. D वाला विकल्प आपका बिल्कुल सही माना जाएगा और उम्मीद करते हैं आप लोगों ने बिल्कुल सोच समझकर उचित आंसर डी ही दिया होगा। और भैया 2024 के ही एग्जाम का आया हुआ क्वेश्चन है, उम्मीद करते हैं याद हो गया होगा सभी को। चलिएगा बहुत अच्छे। अगला क्वेश्चन है, उसकी ग्रीवा में काफी दर्द है। भाई ग्रीवा, ग्रीवा जानते हो किसको कहते हो? मैंने बताया था आप लोगों को। ग्रीवा, ग्रीवा भाई मोर, मोर की ग्रीवा कैसी होती? लंबी। जिराफ की ग्रीवा कैसी होती? लंबी। भाई ये ग्रीवा जो है ये आपका एक संस्कृत शब्द है और ये तत्सम है, इसका तद्भव होता है गर्दन। क्या होता है मेरे दोस्त? गर्दन होता है। ठीक है भाई, गला मत कर देना, गला नहीं बोल सकते तो ग्रीवा को बोलते हैं गर्दन। ठीक है भाई, मुंह, मुंह को हम क्या बोलेंगे? मुख कह देंगे इसको। ठीक है भाई, मुख कहते हैं। और भाई पाद इसको कह सकते हो, पाद, पाद यानी कि पैर। ठीक है भाई, चलिएगा आगे चलें भाई। अगला क्वेश्चन देखो भाई, क्वेश्चन नंबर पंद्रह कह रहा है कि त्वम मेरे भाई हो। त्वम भाई ये देखो त्वम शब्द है, जहां कहीं पर भी हलंत लग जाए तो वो हमेशा तद्भव शब्द होता है, ये भी चीज याद रखो। जहां पर भी आपको हलंत मिल जाए ये हमेशा तत्सम शब्द होता है, क्योंकि जो आपके तत्सम शब्द होते हैं वो हमेशा संस्कृत से लिए गए होते हैं और उनका हिंदी में अनुवाद करने से वो तद्भव शब्द में परिवर्तित हो जाते हैं। तो त्वम मीन्स क्या होता है कि तुम मेरे भाई हो। क्या होगा मेरे दोस्त? आप कहो सर इसका जो तद्भव होगा वो क्या होगा? तुम मेरे भाई हो, तुम मेरे भाई हो। त्वम मीन्स क्या होता है? तुम होता है। तो तुम क्या है? ये तद्भव, तद्भव शब्द है और त्वम क्या हो जाएगा? तत्सम शब्द हो जाएगा। चलिएगा भाई आगे चलते हैं।
तो यहाँ से आप देख भी पा रहे होगे, यहाँ से आप देख पा रहे होगे कि देखो ऑप्शन में भी दिया गया था, तो ऑप्शन में देखो तुम दिया गया, तो यही हमारा आंसर था ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन देखो कह रहा है क्वेश्चन नंबर सोलह, कह रहा है कि छत्री, भाई देखो छा छत्री आ गया तो ये कैसा है, तत्सम है। तो छत्री का आपको तद्भव बनाना है, तो छत्री का क्या होता है मेरे दोस्त, छा का खा कर दिया जाता है। तो भाई देखो क्षत्रिय क्षत्रिय, option number B is the right answer, बिल्कुल सही जवाब है भाई सोलह का ऑप्शन नंबर बी। क्षत्रिय का क्या होता है मेरे दोस्त, क्षत्रिय होता है, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही जवाब है। उसी प्रकार से यदि मैं देखो मैंने आपको कल एक पॉइंट बताया था कि क्षीर, क्षीर कैसा शब्द है, ये तत्सम शब्द है, इसका तद्भव बना देंगे तो ये क्या बन जाएगा, खीर बन जाएगा। क्षीर का क्या होता है मेरे दोस्त, खीर होता है, ठीक है, मतलब छा छत्री का खा में परिवर्तित कर दिया जाता है, तो जैसे छत्री है वैसे ही खत्री इसका तद्भव हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई क्वेश्चन नंबर सत्रह, तुम चिंता ना करो तुम्हारी रिक्त स्थान माफ हो गई है, यानी कि हमें यहाँ पर उचित देशज या विदेशज शब्द यहाँ पर लिखना है। तुम्हारी मील माफ हो गई है या तुम्हारी फीस माफ, भाई क्या चीज़ माफ़ कर दी जाती है भाई, या तो भाई उसकी फीस माफ़ होगी भाई, लालटेन थोड़ी माफ़ होगी, ना ही सामान है ये, तो मतलब ये शब्द रखने से ये वाक्य जो है ये उचित वाक्य ही नहीं बन रहा है। चाहो तो इसको शुद्ध अशुद्ध की दृष्टि से देखोगे तो भी ये अशुद्ध बन रहा है, लेकिन यहाँ पर यदि मैं फीस लिख देता हूँ कि भाई तुम चिंता ना करो तुम्हारी फीस माफ़ हो गई है, यानी कि फीस को भाई क्या कर दिया गया, माफ़ कर दिया गया है। ऑप्शन नंबर सी वाला विकल्प आपका बिल्कुल सही शब्द हो जाएगा। भाई यदि आप लोगों का भाई क्वेश्चन नंबर सत्रह कंप्लीट हो चुके हैं और सत्रह बटे सत्रह यदि आपका स्कोर चल रहा है तो ये समझ लो आपको एग्जाम में दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि अभी तक हमने जितने क्वेश्चंस पढ़े वो आसान आसान से क्वेश्चंस हैं। क्वेश्चन नंबर अठारह कह रहा है कि मुझे घर में मक्खी मच्छरों को देखकर बहुत ही घिन, भाई देखो घिन जो शब्द है ये आपका कैसा शब्द है, ये आपका तद्भव शब्द है, हमें इसका बताना है तत्सम रूप क्या होगा भाई, घिन का तत्सम रूप क्या होगा भाई। किसी चीज़ को जब आप देख लेते हो तो भाई क्या होता है भाई, घिन आने लगती है, तो घिन का मतलब जानते हो क्या होता है भाई, बताओ। अब जो होता है घृणा होता है, मज़ा, मज़ा तो होगा नहीं भाई, घिन से मज़ा तो होगा नहीं भाई, ये तो बिल्कुल गलत बात कह रहा भाई। तो भाई किसी चीज़ को जब घिन आती तो यानी कि घृणा हो जाता है, क्या हो जाता है मेरे दोस्त, आपको सर घृणा, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही शब्द हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उन्नीस, हम खाने में हमेशा अम्लिका, अम्लिका का प्रयोग करते हैं भाई। अम्लिका जानते हो क्या होता है भाई, देखो अम्लिका, अम्लिका ये आपका तत्सम शब्द है, हमें इसका तद्भव रूप बताना, हमें इसका तद्भव बताना। तो अम्लिका का मतलब होता है अम्लिका, अम्ल, मैं और ला आ रहा है, तो जब देखो मैं और ला आ रहा है तो माँ ला वाला देखो ऑप्शन कौन सा, तो आपको सर इमली है। अम्लिका मीन्स क्या होता है भाई, इमली होती है, बिल्कुल सही है। हल्दी को क्या कहते हैं, हरिद्रा कहते हैं, ये इंपॉर्टेंट लगा लेना भाई। हल्दी को क्या कहते हैं भाई, हरिद्रा कहते हैं। उम्मीद करते हैं दोस्तों यहाँ तक की बात समझ में आ गई होगी।
आगे चलते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट पे। क्वेश्चन नंबर बीस कह रहा है कि दिए गए वाक्य में से निरर्थक शब्द, मतलब जिसका कोई अर्थ ही नहीं है, वो आपको बताना है। कह रहा है कि इनका तो जन्मों जन्मों, मतलब जन्मों एक में आधा न है और इसमें पूर्ण है, जन्मों जन्मों का साथ है। तो भाई इनमें से जो आपका निरर्थक शब्द होगा वो क्या होगा? भाई देखो जन्म कैसे लिखा जाता है, जन्म ऐसे लिखा जाता है, ये आपका सही शब्द होता है। और यदि मैं जन्म को ऐसे लिख दूंगा तो आपको सर इसका कोई मतलब ही नहीं होता है। तो जन्म ऐसे लिखा जाता है। तो जन्मों जो शब्द है ये कैसा होगा? तो आपको सर ये आपका निरर्थक शब्द हो जाएगा, अर्थ तो इसका है। तो निरर्थक क्या भाई? ऑप्शन नंबर सी। ये कैसा है आपको सर ये तो भी निरर्थक है, ये कैसा निरर्थक हो जाएगा। और ये वाला ये आपका सार्थक है, ये कैसा शब्द है? ये सार्थक है, मतलब इसका तो अर्थ होता है जन्म यानी कि पैदा हुआ, ये जन्म है ये किसका कोई अर्थ ही नहीं है, तो ये कैसा निरर्थक हो जाएगा, option number C. Next question, question number twenty one कह रहा है कि देशज विदेशज शब्दों का चयन करें। भाई कह रहा है कि से मेरे कपड़े निकाल दो, आलपीन से मेरे कपड़े निकालोगे, फीता से निकालोगे, क्या तंबाकू में कपड़े निकलते भाई कैसी बात कर रहे हो भाई, ये तो भाई ऑप्शन तो भाई देखते ही आंसर आ जाएगा भाई अलमारी। अलमारी क्या है? ये आपका आपको सर ये विदेशज शब्द है, और अलमारी से मेरे कपड़े निकाल दो, अलमारी से मेरे कपड़े निकाल दो। भाई कपड़े कहाँ पे रखे जाते हैं? अलमारी में रखे जाते हैं, तो अलमारी बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि उलूक रात को ही जागता है, और उलूक जो है ये आपका एक तत्सम शब्द है, हमें इसका तद्भव बताना। तो उलूक किसको कहते हैं? आपको सर ये बोलते हैं उल्लू को, उल्लू को बोलते हैं भाई, किसको कहते हैं आपको सर? उल्लूक मीन्स क्या होता है? उल्लू होता है, ठीक है भाई। तो इसका आंसर क्या होगा भाई? उल्लू हो जाएगा। आगे चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो भाई इसका डी वाला ऑप्शन है उल्लू, यहाँ पर देखो लिखा भी है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, कह रहा है कि कल से ही मेरे कान में, भाई कान का आपको क्या बताना है? आपका इसका तत्सम रूप पहचानना है। ये कान कैसा, ये आपका तद्भव रूप है। ये कैसा मेरे दोस्त आपको सर ये तो इसका तद्भव रूप है। और मैंने आपको पार्ट वन में क्या बताया था भाई? कर्ण, कर्ण मीन्स क्या होता है भाई? कान होता है। कर्ण का मतलब क्या होता है मेरे दोस्त आपको सर कान होता है, ठीक है भाई, बात समझ में आ गई। तो ऑप्शन नंबर बी ट्वेंटी थ्री का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। आगे चलते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, राजू की नौकरी रिक्त स्थान से लग गई। भाई उचित विदेशज शब्द आपको यहाँ पर भरना है, मतलब राजू की नौकरी अदालत से लगी है, ऐतराज से लगी है या हाल से लगी। भाई देखो आप यदि ये तीनों वर्ड रख के देखोगे तो ये सेंटेंस जो है ना अच्छा, मतलब ये मैचिंग का इसका नहीं बनेगा। भाई सिफारिश, भाई सिफारिश को और क्या बोल सकते हो? जुगाड़। भाई जो राजू की नौकरी है ना वो जुगाड़ से लगी है, सिफारिश से लगी भी सिफारिश से। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल उचित शब्द होगा, जो कि सिफारिश शब्द है। ये आपका कैसा है? अरबी फारसी भाषा का शब्द है, और जो अरबी फारसी या अंग्रेजी भाषा के शब्द होते हैं वो सारे शब्द विदेशज होते हैं। Clear? Option number C is the right answer.
चलिएगा भाई इसी क्रम में आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि दिए गए शब्द में रेखांकित शब्द का तद्भव। देखो अश्रु, अश्रु आपका ये कैसा है? तत्सम। और मैंने अश्रु का क्या बताया था आपको? अश्रु कहते हैं भाई अश्रु ना बहाओ, अश्रु ना बहाओ, अश्रु का मतलब होता है आंसू होता है, ऑप्शन नंबर सी। यदि मैं बात करूं आंख की, आंख की क्या होती है? अक्षी। अक्षी मीन्स क्या होती है भाई? आंख होती है भाई, ये भी याद रखना, ये आपका तत्सम शब्द है, आंख आपका तद्भव शब्द हो जाएगा। उम्मीद करते हैं समझ में आ गया। तो अश्रु का क्या होता है भाई? आंसू, इसका तद्भव रूप हो जाएगा। Next question, question number twenty six कह रहा है कि उचित देशज या विदेशज शब्द का चयन करें। जाओ जाकर मालिक से अपनी तनख्वाह ले लो। भाई मालिक से जाकर क्या तनख्वाह लेगो कि मालिक का इम्तिहान? भाई आप नौकर हो, भाई मालिक से इम्तिहान लोगे क्या? मारी, मालिक से अपनी तारीख ले लो। भाई मालिक से तारीख थोड़ी लेंगे भाई, मालिक से तारीख का लेने का कोई सेंटेंस मतलब ही नहीं है। मालिक से अपनी अदालत ले लो, नहीं भाई मालिक से अपनी तनख्वाह ले लो, बिल्कुल उचित शब्द है। Option number A is the right answer. Twenty six का मेरे दोस्त ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही है कि जाओ जाकर मालिक से अपनी तनख्वाह यानी कि अपनी सैलरी ले लो। 2024 के अभी तक मैंने आपको जितने भी क्वेश्चंस बताए हैं वो सारे 2024 के प्रीवियस ईयर एग्जाम के आए हुए क्वेश्चन हैं। कह रहा है कि तत्सम रूप का सही विकल्प बताना। भाई आंवला, आंवला कैसा है मेरे दोस्त? ये आपका तत्सम शब्द, तद्भव शब्द है। आंवला क्या भाई? ये तद्भव शब्द है, हमें इसका तत्सम बता। भाई देखो यहाँ से आपको जानकारी भी मिली कि आंवले में कौन सा विटामिन पाया जाता है, तो ये जीके का क्वेश्चन है। तो आपको सर आंवले में विटामिन सी पाया जाता है, तो अच्छी बात है। और सबसे विटामिन सी का ये अच्छा स्रोत होता है। एग्जामिनर जीके में आपसे पूछेगा कि बताएगा विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत क्या है, तो आप कहोगे आंवला। ठीक है, अब अभी देखो यहाँ से जीके का क्वेश्चन मिल गया आपको, है ना, याद रखना। अब भाई आंवला का तत्सम बताना, तो भाई आंवला का जो तत्सम होता है वो कहते हैं आमलक। आमलक मीन्स क्या होता है मेरे दोस्त? आंवला होता है, ऑप्शन नंबर सी। आम्र की मैं बात करूं तो आम्र किसको बोलते हैं? आम को बोलते हैं। आम्र का मतलब होता है आम, ठीक है भाई, ये चीज़ आप याद रखना। तो आंवला का क्या होता है मेरे दोस्त? आमलक होता है, बिल्कुल आसान से बता सकते थे आप। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 28, दिए गए विकल्पों में सार्थक, सार्थक शब्द मतलब क्या होता है? मैंने आपको सार्थक शब्द की परिभाषा बताई थी, जिसका अर्थ हो, जिसका अपने आप में कोई निश्चित अर्थ होता है वो सार्थक शब्द कहलाता है। भाई देखो बीचा, बीचा, बीचा कोई शब्द होता है बताओ, बीचा कोई शब्द होता है भाई? नहीं होता है। रदवाजा नहीं होता भाई, रतवाचा नहीं होता। देखो बीचा है तो बीजा का हम बताएंगे सार्थक, तो इसका क्या होगा भाई? आपको सर बीचा नहीं होगा, चाबी हो जाएगा। चाबी कैसा है? बिल्कुल सही है। और चाबी का क्या होगा? चाबी एक सार्थक शब्द है। रदवाजा नहीं होता भाई, दरवाजा होता है। और दरवाजा क्या होगा इसका? तो आपको सर दरवाजा जो होगा इसका सार्थक शब्द बनेगा। कजोर, कजोर हो, थोड़ी होता है भाई, इसका क्या होगा? जोकर होता है। जोकर क्या होगा भाई? जोकर। अब भाई सार्थक शब्द क्या है? बिस्तर। ये तो भाई बिल्कुल सही लिखा है, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही शब्द है भाई। कजोर कोई शब्द नहीं होता है, जोकर शब्द होता है। बात समझ में आ गई ना? यानी कि भाई कजोर, यानी कजोर है ये निरर्थक शब्द है, बीचा निरर्थक है, रदवाजा ये मतलब कोई अर्थ ही नहीं है। जबकि ये कैसे लिखे थे? गलत लिखे थे भाई। इनका यदि मैं आपको कहूँ कि सार्थक बनाना तो इसका चाबी बनेगा, इसका दरवाजा और इसका जोकर बनेगा। समझ में आ गया? तो 28 का ए वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है।
अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि दिए गए वाक्य में रेखांकित शब्द का तत्सम शब्द ज्ञात करें। अंधेरा छाने लगा, जल्दी चलो अंधेरा छाने लगा भाई, अंधेरा छाने लगा। तो इसका भी तत्सम बनाऊंगा तो क्या होगा भाई, इसको आप रात्रि भी कह सकते हो। क्या कह सकते हो भाई, रात्रि कह सकते हो और भाई रजनी भी कह सकते हो। ठीक है भाई, अब बात करते हैं इसके ऑप्शन पे। तो भाई ये रहे इसके ऑप्शन, ये रहे दोस्तों इसके ऑप्शन। भाई रात भी कह सकते हो, अंधकार है, प्रकाश है या रोशनी या रात, क्या कहोगे मेरे दोस्त? तो आप क्या कहोगे सर, इसको हम बोलेंगे अंधकार, अंधकार कह सकते हैं भाई। अंधेरा है ना तो अंधेरा को अंधकार कहेंगे भाई, ठीक है। रात नहीं कह सकते हैं, रात्रि भी कह सकते हैं, लेकिन अंधकार जब ऑप्शन में नहीं देता तो भाई अंधकार आपका क्या होगा, इसका तत्सम। नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई, क्वेश्चन नंबर थर्टी कह रहा है कि पता नहीं कहाँ से एक तिनका, ये तिनका जो शब्द है इसका हमें बताना है तत्सम रूप क्या होगा। आकर आंख में चला गया, अब दर्द हो रहा। भाई तिनका, तिनका जानते हो क्या होता है, तिनका का हमें तत्सम बनाना है। तो भाई तिनका का जो तत्सम होगा वो क्या होगा, उसको कहते हैं तिरण। क्या कहते हैं भाई, तिरण। और तिरण ये आपका तत्सम है और इसका तद्भव होता है तिनका। तिरण मीन्स क्या होता है, तिनका होता है। जो तैल है ना, तैल, ये किसका होता है, ये तेल का होता है, ठीक है भाई, ये याद रखना। तरवारी जो होता है ये तलवार का होता है, ये किसका होता है, ये तलवार का होता है। क्लियर। चलिएगा भाई आगे चलते अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इकतीस कह रहा है कि पुलिस को कुछ रिक्त स्थान मिले हैं। भाई बताओ, पुलिस को कुछ सुराग मिला है और आका मिला है, आका मिलने से मतलब कोई शब्द ही नहीं है। पुलिस को कुछ सौगात मिले, भाई सौगात थोड़ी होता है। लफंगा मिले, भाई पुलिस को कुछ सुराग मिले हैं, सुराग बोल सकते हो या कुछ सबूत भी कह सकते हैं। पुलिस को कुछ भाई सुराग मिले हैं, चोर को पकड़ने के लिए पुलिस को कुछ सुराग मिले हैं, तो बिल्कुल सही शब्द सुराग हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है भाई क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, दिए गए वाक्य में से निरर्थक शब्द, मतलब जिसका कोई अर्थ ही नहीं है। भाई कह रहा है कि हमस नहीं हो पाएगा, भाई हमस नहीं हो पाएगा कि हमसे नहीं हो पाएगा। भाई देखो हमस कोई अर्थ नहीं होता है, हमस का मतलब है हमसे, मतलब भैया हमसे नहीं हो पाएगा ये, ये काम, ये काम हमसे नहीं हो पाएगा, हमस कोई शब्द ही नहीं होता है। तो हमस क्या भाई, इसका निरर्थक शब्द है भाई। तो निरर्थक और सार्थक यदि एग्जाम में कोई शब्द आता तो आप भाई बड़े आसानी से इसको पहचान सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगी भाई, ठीक है। मतलब निरर्थक शब्द हमेशा गलत शब्द होगा और सार्थक बिल्कुल शुद्ध शब्द होगा, बस ऐसे याद रखो, ठीक है भाई। अगला क्वेश्चन, दिए गए वाक्य में रेखांकित शब्द का तद्भव ज्ञात करना है, ठीक है। रोटी का अर्ध, देखो मैंने आपको बताया था अर्ध, अर्ध भाई बोलो अर्धवार्षिक, अर्धवार्षिक यानी कि भाई जो आपका छः छः महीने में जो परीक्षा होती है अर्धवार्षिक परीक्षा उसको कहा जाता है, है ना। अर्ध का मीन्स क्या होता है भाई, आधा। अर्ध का मीन्स क्या होता है भाई, आधा। तो आधा क्या, ये तद्भव शब्द होगा, अर्ध आपका तत्सम है। मैंने आपको बताया जहां कहीं पर भी आपका रेफ वर्ण होता है ये हमेशा आपका तत्सम शब्द होता है। ये कौन सा वर्ण होता है, तत्सम शब्द होता है। तो अर्ध का क्या होगा मेरे दोस्त, आधा हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। तो आप क्या कहोगे सर कि थर्टी थ्री का ऑप्शन नंबर बी वाला विकल्प आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, रेखांकित शब्द का तत्सम ज्ञात करिए। भाई घर, घर का मैंने क्या बताया था भाई, आप कहोगे सर घर का तो आपने ग्रह बताया था, ये ग्रह, ये जो ग्रह होता है ये घर वाला होता है, और ये जो ग्रह ये वाला होता है तो इसको हम कहते हैं नक्षत्र। भाई नक्षत्र ग्रह जब खराब चलते हैं ना भाई, ये होता है इसके लिए, ठीक है भाई। और ये वाला जो होता है ये वाला होता है घर के लिए। तो कौन सा है भाई, आपको सर ऑप्शन नंबर डी वाला विकल्प बिल्कुल सही है। बात समझ में आ गई। और घटिका किसका होता है भाई, अभी मैंने आपको बताया था घड़ी का होता है। और घट मीन्स क्या होता है भाई, ये होता है घड़ा का। और ये किसका होता है, गहन, गहन यानी कि इस, इसको बोलते हैं भाई ग्रहण को। ये किसको बोलते हैं भाई, ग्रहण को बोलते हैं, ठीक है भाई। और ग्रह के लिए घर। अगला क्वेश्चन देखो भाई, क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, इसमें से आपको बताना है तद्भव रूप बताना है, ठीक है। गृहिणी, गृहिणी कैसा है, तत्सम शब्द है। जहाँ कहीं पर भी आपको नीचे रे रे मिल जाता है वो भी आपका तत्सम शब्द होता है। तो गृहिणी, गृहिणी भाई जानते हो किसको कहते हैं भाई, गृहिणी है जो पूरे घर का बहुत अच्छे से ख्याल रखती है। तो भाई गृहिणी का जब हम तद्भव बनाएंगे वो होता है घरनी, जो घर में रहती है भाई उसको क्या कहते हैं, गृहिणी। वो पूरे घर का अच्छे से ख्याल रखती है। सुंदर महिला नहीं है, मेहनती नहीं है, ज्येष्ठ नहीं, तो एक ही तो विकल्प है घरनी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से दिए गए वाक्य में निरर्थक शब्द ज्ञात करना है। ताबकी उठाओ और पढ़ाई पढ़ना शुरू करो। भाई देखो ताबकी, ताबकी थोड़ी होता है भाई, ताबकी थोड़ी होता है, ताबकी क्या नहीं होता, किताब होता है। क्या होता है मेरे दोस्त, किताब। अब ये किताब क्या बन गई, ये तो सार्थक शब्द है और ये आपका निरर्थक शब्द है। तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब होगा। ताबकी कोई भाई शब्द नहीं होता, तो ये निरर्थक शब्द है। बात समझ में आ गया। अगला क्वेश्चन देखो भाई, क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन कह रहा है कि निम्नलिखित में से दिए गए चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो कोष्ठक में दिए गए शब्द का तत्सम रूप का सही विकल्प है। भाई कायर, कायर का हमें दोस्तों क्या बताना है, तत्सम बनाना है। तो भाई कायर को हम तत्सम क्या होता है, तो कायर का होता है कांतर होता है। क्या होता है भाई, कांतर। कहते हैं ना कि बिल्कुल कांतर हो क्या, यानी कि कायर हो, तो कांतर होता है, ये आपका तत्सम रूप हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, दिए गए विकल्प में आपको सार्थक शब्द बताना है। भाई सार्थक शब्द क्या है भाई बताओ आप लोग। भाई सार्थक शब्द मतलब जिसका कोई अर्थ है। तो भाई देखो हवाई, हवाई देखो भाई पढ़ के देखो बिल्कुल सीधी सी बात है भाई, हवाई कैसा है बिल्कुल सही लिखा है, तो जो सही लिखा है वही आंसर होगा, जिसका अपने आप में अर्थ होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। अब जैसे लटेज है भाई, लटेज थोड़ी होता है, लटेज यानी कि लटेज का जब हम सार्थक बनाएंगे तो क्या होगा भाई, जटिल होगा। क्या होगा मेरे दोस्त, आप कहोगे सर जटिल होगा भाई, ठीक है। अब ये नथास लिखा, भाई नथास थोड़ी होता है, इसका होगा आ, आपका हलंत लगा तो ये आधा सा है, तो आपको सर ये स्थान होगा। क्या होगा भाई, इसका जो सार्थक शब्द होगा वो स्थान होगा। अभी चागीब थोड़ी होता है, ये बगीचा होता है भाई। ये आपका कैसा लिखा है, गलत लिखा है। इसका यदि मैं सार्थक शब्द बनाऊंगा तो ये क्या बनेगा भाई, बगीचा बनेगा। उम्मीद करते हैं समझ में आ गया होगा, कोई दिक्कत किसी को यहाँ तक चलेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 39, भाई दिए गए विकल्प में आपको तत्सम रूप की पहचान करनी है। तत्सम शब्द कौन सा भी, विथा। कह रहा है कि मेरे मन की व्यथा कोई भी नहीं समझता है। भाई व्यथा, व्यथा जानते हो भाई, व्यथा का हम यदि तत्सम बनाएंगे तो भाई वो होता है, क्या होता है भाई, आप कहोगे सर व्यथा का मतलब होता है होगा व्यथा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। आप कहोगे सर यहाँ पर तो वाह है तो ये तत्सम होना चाहिए भाई, ये कुछ केसेस में होता है, सभी केसेस में नहीं। तो व्यथा का क्या होगा भाई, व्यथा हो जाएगा। कड़वाहट से कोई संबंध नहीं, विशेषता जलन मतलब ही नहीं है इसका कोई भी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 40, कह रहा है कि जब हम अपने गांव जाते हैं तो हम वहां खाट पर ही सोते हैं। भाई खाट का मतलब जानते हो क्या है, खाट का हमें तत्सम बताना है। भाई खाट का मतलब वैसे बोलते हैं उसको खटिया बोलते हैं, तो खटिया का क्या होगा भाई, खटवा बोलते हैं। क्या बोलेंगे भाई आपको सर, जो हलंत वाला शब्द है वो संस्कृत का होता है, तो यही आपका तत्सम होगा। तो भाई इसका तत्सम रूप क्या होगा, खाट का खटवा। कहते हैं भाई खटवा लाओ मैं सोने जा रहा हूँ, तो खटवा बिल्कुल सही शब्द है। आगे चलते हैं भाई, देखो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 41, कह रहा है कि इसमें आपको तद्भव रूप पहचानना है, शब्द में तद्भव रूप। शादी विवाह के कार्यक्रम में बहुत से लोग गोत्र, गोत्र जाने बिना आगे का कार्यक्रम नहीं करते। भाई कहते हैं ना कि भाई अपना गोत्र बताओ, तो भाई गोत्र का मतलब क्या है, तो गोत्र आपका ये तत्सम रूप है और इसका तद्भव बनाने के लिए आपको क्या बताना है, गोत होता है। भाई त्रय का ता कर देना भाई, यही आपका क्या होगा भाई, तद्भव रूप हो जाएगा। क्लियर। चलिए ग्रह का तो अभी मैंने आपको बताया था भाई घर होता है, और गर्दभ किसको बोलते हैं भाई, आपको सर गधा को बोलते हैं, और गौ किसको बोलते हैं भाई, गाय को बोलते हैं। तो सभी को पता है, बेसिक से पॉइंट है। आगे चलो भाई अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 42, कह रहा है कि लगता है बगल के तालाब में एक कच्छप बाहर आ गया है। भाई तालाब में कौन रहेगा भाई, आपको सर किवाड़ थोड़ी रहेगा। तालाब में गेंद रहती नहीं, तालाब में उल्लू रहता भी नहीं, कछुआ रहता भाई। ऐसे याद रख लो भाई, बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है। कच्छप का मतलब क्या होता है, कछुआ होता है, तो कच्छप तत्सम शब्द है, कछुआ इसका तद्भव हो जाएगा। आगे चलते भाई अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है भाई, क्वेश्चन नंबर आपके सामने दिया 43। क्वेश्चन नंबर 43 कह रहा है कि दिए गए विकल्प का आपको तत्सम रूप पहचानना है, तत्सम पहचानना है। कह रहा है कि मैंने और मेरे परिवार के लोगों ने मिलकर मंदिर में आज रात की आरती की है। आरती कैसा शब्द है, तो आप कहो सर आरती जो है ये आपका तद्भव शब्द है, इसका हमें तत्सम रूप बताना है। तो आरती का तत्सम आप लोग बताएंगे तो आरती को क्या होगा भाई, आमलक थोड़ी होता है, आमलक थोड़ी होगा। आमलक का मैंने आपको क्या बताया था भाई, इसका तो आंवला बताया था, इसका मैंने आपको आंवला बताया था, तो आंवला तो ये तो है नहीं, तो ये तो गलत हो गया भाई। आदित्य वार नहीं होगा भाई, आचस्त्री नहीं भाई, आरात्रिका होता है भाई। देखो आरात्रिका, आर भी आ रहा है, तय और रे, तो आर में देखो तय और रे, देखो रे और तय इसमें भी, तो आरात्रिका होता है, ठीक है भाई। आरात्रिका मीन्स क्या होता है भाई, आरती होती है। क्लियर। चलिएगा अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चवालीस कह रहा है कि निरर्थक शब्द का अर्थ बताना है। भाई देखो, निरर्थक जिसका कोई अपने आप में निश्चित अर्थ नहीं होता है। कह रहा है कि तुम रुको, मैं घूमते घामते सामान ले आऊँगा। भाई घूमना तो भाई कह सकते हो, लेकिन इसमें घामते घामते का कोई अर्थ ही नहीं है, तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही जवाब है। बाकी के शब्द आपके बिल्कुल सही, तो निरर्थक शब्द क्या होगा भाई, घूमते घामते। ठीक है, तो चवालीस का कौन सा शब्द होगा, option number A is the right answer. अगला क्वेश्चन है, दिए गए वाक्य में रेखांकित शब्द का तत्सम शब्द ज्ञात कीजिए। भाई देखो आखर, मैंने आपको बताया था भाई खर, जब मैं क्या बताया था आपको, जब छाछत्री वाला शब्द होता है ये आपका क्या होता है, तत्सम होता है, और इसका तद्भव बनाने के लिए खा कर देते हैं। जब छा का खा कर देते हैं तो खा का भी क्या कर देना भाई, छा कर देना है। तो आखर का क्या होगा मेरे दोस्त, अक्षर हो जाएगा। Option number C is the right answer. बात समझ में आई या नहीं बताओ एक बार। बात समझ में आ गई तो भाई एक प्यारा सा कमेंट जरूर कर देना कि सर हमें बात समझ में आ गई, बहुत बढ़िया। तो भाई इसी क्रम में आगे बढ़ो, अगला क्वेश्चन आपका इंतजार कर रहा है, क्वेश्चन नंबर छियालीस। भाई दिए गए कोष्ठक में आपको तद्भव रूप का सही विकल्प बताना है। कह रहा कि बहुत से ऐसे पौधे हैं जिनकी प्राकृतिक रूप से खरजू दूर किया जाता है। भाई खरजू, खरजू का आपको क्या बताना है, इसका तद्भव बताना है। देखो रेफ बर्ड है तो ये कैसा है, ये तत्सम है, इसका तद्भव बनाना है। खरजू दूर किया जाता है, जो आपके पौधे होते हैं उनमें से उसके खरजू को दूर किया जाता है। तो खरजू बोलते हैं दोस्तों खुजली को कहते हैं। भाई कह रहे हैं भाई क्यों खजवा रहे हो, खरजू खुजली को कहते हैं। ठीक है भाई, याद आ गया। चलिएगा अगला क्वेश्चन देखो भाई, क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, दिए गए शब्द का आपको सार्थक शब्द बताना है। सार्थक शब्द क्या होता है, जिसका अपने आप में कोई निश्चित अर्थ होता है। भाई देखो रंजावा थोड़ी होगा भाई, रंजावा थोड़ी होता है, इसका क्या होगा भाई, आपको सर रंजावा कोई शब्द ही नहीं होता है। जबिली, जबिली थोड़ी होता है भाई, जबिली नहीं होता, साबिन नहीं होता। मोबाइल बिल्कुल सही लिखा है, जो सही लिखा है यही आपका सार्थक शब्द होगा। Option number D is the right answer. ठीक है भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन, दिए गए वाक्य में निरर्थक शब्द का आप चयन करना है। लाइब्रेरी में फिताब लाकर दीजिए। भाई फिताब थोड़ी होता है, फिताब नहीं होता मेरे दोस्त, किताब होता है। भाई इसमें से क्या बताना है, हमें निरर्थक बताना, तो निरर्थक ऑप्शन नंबर सी है। फिताब का होता क्या है, तो आपको सर किताब, ये कैसा भी आपको सर इसका सार्थक शब्द बनेगा। तो फिताब नहीं होता, क्या होता है, किताब। तो ऑप्शन नंबर सी आपका निरर्थक शब्द हो जाएगा। फोर्टी एट का C is the right answer. Next question, दिए गए वाक्य में रेखांकित शब्द का तत्सम शब्द ज्ञात करिए। भाई फूल, भाई फूल का भाई तत्सम बताना भाई क्या कहोगे सर, पुष्प होता है। क्या होता है भाई, पुष्प होता है भाई, बिल्कुल बात सही है। Option number C is the right answer. बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन था भाई, बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन था। अगले क्वेश्चन पे चलते भाई, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी में क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से चार विकल्प दिए गए, उस विकल्प में आपको तद्भव रूप की पहचान करनी है। श्यामल, श्यामल का तद्भव, श्यामल कैसा है? तत्सम शब्द है। तो श्यामल का मतलब क्या होता है भाई? देखो अंधेरा थोड़ी होगा भाई, काला नहीं कह सकते हो, कालीमा भी नहीं कह सकते हो, तो ये श्यामला कहते हैं। कहते नहीं तो ये श्यामल है भाई, भगवान श्याम यानी कि श्री कृष्ण की बात हो रही है, वो कैसे थे भाई? सांवले थे, तो सांवला बिल्कुल सही शब्द है। क्वेश्चन नंबर पचास का option number is the right answer. Next question, question number fifty one, कह रहा है कि पेड़ से पत्ते गिर रहे हैं। भाई पत्ते, पत्ते का आपको क्या बताना है मेरे दोस्त? इसका तत्सम बताना है। पत्ता एक तद्भव शब्द है और पत्ते, अब ये पत्ता होता है इसको क्या कहते हैं? पत्र। पत्र मीन्स क्या होता है मेरे दोस्त? आपको सर पत्ता होता है। प्राण, पौत्र, पुत्र, ये तो भी अर्थ ही अलग हैं, इनका मतलब कोई अपने आप में निश्चित अर्थ ही नहीं बन रहा है पत्ते को लेकर। पेड़ से पत्ते गिर रहे हैं यानी कि पत्र गिर रहे हैं। Option number B is the right answer. अगला क्वेश्चन भाई, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू, दिए गए वाक्य में रेखांकित शब्द का तद्भव। भाई जिह्वा, मैंने आपको जिह्वा कैसा, ये आपका तत्सम शब्द है, ये आपका कैसा शब्द है? आपको सर ये तो तत्सम शब्द है, हमें इसका तद्भव बनाना है। तो जिह्वा किसको बोलते हैं मेरे दोस्त? मुंह को थोड़ी कहते हैं भाई। मुंह को क्या कहोगे सर? मुंह को बोलते हैं मुख, मुंह को बोलते हैं मुख। दांत नहीं कहते इसको, हम क्या कहते हैं मेरे दोस्त? दंत कहते हैं। और हाथ को क्या कहते हैं भाई? हस्त कहते हैं। हाथ को क्या कहते हैं? हस्त। उसी प्रकार से ये किसका होता है मेरे दोस्त? आपको सर ये होता है जीवा, जीव का होता है। इसको हम क्या बोलते हैं? तो इसको कहते हैं जिह्वा। इसको क्या कहते हैं? जिह्वा कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी वाला विकल्प आपका बिल्कुल सही शब्द हो जाएगा। उम्मीद करते हैं मेरे दोस्त आपको यहाँ तक की बात समझ में आ गई होगी। यदि वाक्य बात समझ में आ गई हो तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं भाई। क्वेश्चन नंबर तिरपन, दिए गए वाक्य में उचित विदेशज शब्द का चयन करें। स्कूल को टाटा फाउंडेशन से मिला है। भाई टाटा फाउंडेशन, फाउंडेशन से क्या मिला है भाई? टिकट मिला है, फंड मिला है, कोमतल या पादरी मिला है। भाई विदेशज शब्द या तो भाई अंग्रेजी भाषा का शब्द होगा या अरबी फारसी भाषा का शब्द है, पुर्तगाली, मतलब किसी भी जापानी किसी भी भाषा का शब्द हो सकता है। ठीक है भाई, देखो स्कूल को टाटा फाउंडेशन से टिकट मिला या फंड मिला, भाई आप बताओ। भाई कौमतल कोई शब्द नहीं है, पादरी यहाँ पे गलत हो जाएगा भाई, या तो टिकट होगा या तो फंड होगा। अब आप सोच कर बताओ स्कूल को टाटा फाउंडेशन से टिकट मिलेगा या फंड मिलेगा, बताओ भाई। जो टाटा फाउंडेशन होता है ये क्या देता है भाई? फाउंड का मतलब ये फंड, फंड ही होगा, तो भाई टिकट का कोई मतलब नहीं है, फंड बिल्कुल सही शब्द होगा, जो उचित शब्द होगा वो आएगा फंड, कि स्कूल को टाटा फाउंडेशन की ओर से फंड मिला है। नेक्स्ट, दिए गए वाक्य में उचित देशज, देशज और विदेशज शब्द का चयन करें। कंपनी बाग में रिक्त स्थान तोप आज धूल खा रही है, मतलब कंपनी बाग में तोप जो है वो आज धूल खा रही है, नीलम आज धूल खा रही है, नीलम आज धूल खा रही है। ये नीलम शब्द रख कर देखो क्या आपको ये उचित शब्द लग रहा है? आप कहोगे नहीं। कमरा आज धूल खा रहे भाई, नहीं। चकमक भाई कोई मतलब नहीं भाई, तोप बिल्कुल सही है, हो सकता है वो पुराने ज़माने की तोप हो भाई, वो आज पड़ी पड़ी भाई धूल खा रही है, मतलब उसका कोई यूज ही नहीं हो रहा है तो वो धूल खा रही है, बिल्कुल सही है। तो कंपनी बाग में जो तोप है ना वो आज धूल खा रही है, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पचपन, दिए गए वाक्य में रेखांकित शब्द का तत्सम। भाई नींद का क्या बताना है आपको? तत्सम शब्द बताना है। तो इसका तत्सम मैंने आपको बताया था वो क्या होता है भाई? आपको उसे निद्रा होता है। क्या होता है भाई? निद्रा, बिल्कुल सही शब्द हो जाएगा।
निम्ब किसको कहते हैं भाई? नीम को कहते हैं। निम्ब किसको कहते हैं? नीम को कहते हैं। ठीक है भाई, तो निद्रा बिल्कुल सही शब्द है भाई, ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही है। तो निद्रा का क्या हो जाएगा? नींद हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं भाई। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 56। क्वेश्चन नंबर 56 में कहा है कि निम्नलिखित में से चार विकल्पों का आपको दिया गया, इनमें से एक का तत्सम रूप पहचानना है। तो अंगीठी भाई, अंगीठी देखो जानते हो क्या होता है भाई? अंगीठी, अंगीठी का मतलब होता है दोस्तों जो आग वाली चीज़ होती है। भाई देखो मैंने आपको कह रहा कि अंगीठी जलाने से धुआं उठ रहा है, तो अंगीठी जो होता है भाई कोने में क्या होती है भाई? आग जलती रहती है। इस प्रकार से अंगीठी बनी होती है, इस प्रकार से आप लोगों ने देखा होगा। और यहाँ पर कुछ लकड़ियाँ इस प्रकार से पड़ी रहती हैं और यहाँ पर भी देखो जलती रहती है इस प्रकार से। तो ये आपकी कुछ इस प्रकार की अंगीठी होती है। तो अंगीठी को हम बोलते हैं अग्निष्टिका। ठीक है भाई, अग्नि, अंगीठी को हम क्या बोलते हैं? अग्नि, अग्नि वाली चीज़ है ना, तो जलने वाली चीज़ है, तो इसको क्या कहेंगे? अग्निष्ठिका कहेंगे। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही जवाब है। अगला क्वेश्चन देखो भाई, बनारस की तो बात ही कुछ और है भाई। बनारस का हमें क्या बताना है दोस्तों? तत्सम शब्द बनाना है। तो बनारस को हम क्या बोलते हैं भाई? वाराणसी कहते हैं। बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही शब्द है, सही जवाब हो जाएगा भाई। सत्तावन नंबर का बी ऑप्शन बिल्कुल सही है भाई। बनारस को क्या कहते हैं भाई? वाराणसी कहते हैं। बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही जवाब है। ठीक है भाई, अगला क्वेश्चन देखो भाई, क्वेश्चन नंबर अट्ठावन कह रहा है कि नीचे दिए गए शब्द का तद्भव पहचानना। मेरे पैर में एक कंटक चुभ गया। भाई कंटक जानते हो किसको कहते हैं? कि मेरे पैर में चुभ गया है, क्या चुभ गया? कंटक यानी कि कांटा चुभ गया भाई। ऑप्शन नंबर बीस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। 58 का बी इज द right answer. दोस्तों बाहर बारिश बहुत तेजी से हो रही है, हो सकता है आपको बैकग्राउंड में उसकी आवाज़ सुनाई दे रही हो। चलिएगा, कोई दिक्कत नहीं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 59, दिए गए वाक्य में रेखांकित शब्द का तत्सम शब्द ज्ञात करें। भाई दूध, क्या आज दूध वाला नहीं आया है? दूध को क्या कहते हैं मेरे दोस्त? आपको सर दुग्ध कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही जवाब है। आज मुझे लगता है कि इतने आसान आसान क्वेश्चन को देखने के बाद आपके अंदर एक पता चल गया होगा कि सर आपने जो पार्ट वन में सिखाया था वो सारे क्वेश्चंस यहाँ से हमें देखने को मिले हैं और वो सभी क्वेश्चंस आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम 2024 में एग्जाम के आए हुए क्वेश्चंस हैं। तो भाई आप लोगों को मैं जितना बोल रहा हूँ बस उतना करते जाओ और इसका जब आप रिजल्ट एग्जाम में देखोगे तो आपको पता चलेगा कि सर वाकई में यहाँ से वो सारी चीज़ें हमें देखने को मिली। हिंदी में मैं आपसे बता दूं कि तत्सम तद्भव के ना ही आप नोट्स बनाओ, कुछ मत करो, ये केवल दो वीडियो देख लो, तत्सम शब्द, तत्सम और तद्भव की दो बार देख लेना, एक बार नॉर्मल स्पीड से, दोबारा से डबल स्पीड से, याद हो जाएंगे तत्सम तद्भव। कभी भी चीज़ों को याद मत करो, उसके कॉन्सेप्ट को समझो, उनको पहचानने का तरीका समझ लो, कभी गलती नहीं होगी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर साठ, दिए गए वाक्य में उचित देशज और विदेशज शब्द का चयन करें। भाई कह रहा है कि तुम्हारे कपड़ों पर क्या लगा भाई, तुम्हारे कपड़ों पर मोजा लगा भाई गलत, चश्मा लगा भाई, कपड़ों पर चश्मा थोड़ी लगता है, चश्मा तो आंख में लगता है। तुम्हारे कपड़ों पर बाग नहीं भाई, तुम्हारे कपड़ों पर दाग लगा है। तो दाग कैसा शब्द है आपको सर ये देशज और विदेशज शब्द में आता है, तो दाग कैसा है भाई, तुम्हारे कपड़ों पर दाग लगा है, बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि मुझे वहां से पेन वैन दे दो भाई। पेन वैन निरर्थक शब्द क्या भाई, आपको सर पेन वैन हो जाएगा भाई। पेन तो होता है लेकिन वैन कोई अर्थ ही नहीं है, तो ये पेन वैन दोनों आ जाएगा। Option number A is the right answer. Next question, निम्नलिखित में से चार विकल्प दिए गए, तत्सम रूप की पहचान करनी भी तत्सम शब्द बताना भाई। अमी, अमी का क्या बताना है मेरे दोस्त आपको? तत्सम। पंचामृत में गंगा जल को अमी माना गया है। अमी जानते हो क्या होता है? तो अमी भाई किसको कहते हैं? तो आपको सर अमी कहते हैं अमृत को। मैंने आपको पर्यायवाची भी पढ़ाया था, अमृत का क्या होता है? सुधा, पीयूष, अमी है। तो जो अमी है ये आपका अमृत ही हो जाएगा। ठीक है भाई, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 63। दिए गए प्रश्नों में आपको क्या बताना है? तत्सम शब्द का चयन करना है। आपको यहाँ से तत्सम शब्द बताना है। रोज सुबह सवेरे जल्दी उठ, उठ का आपको तत्सम बताना है। उठ का मतलब जानते हो क्या होता है भाई? उठना, उठना होता है, लेकिन इसका तत्सम बनाना भाई, उठना तत्सम नहीं है, उठना आपका तत्सम नहीं है, उठना तो आपका हिंदी का शब्द है। उठ शब्द कैसा है? ये भी आपका तद्भव शब्द है, हमें इसका तत्सम बनाना है। तो इसका उठ का हो जाएगा भाई उत्तिष्ठ, कहते हैं भाई उत्तिष्ठ। आप लोगों ने भी देखा होगा जब हम आ, स्कूल वगैरह में जाते थे तो भाई आ, जो टीचर्स थे पहले हमारी ग्राउंड में प्रार्थना हो प्रार्थना हुआ करती थी। जब प्रार्थना हो जाती थी तो वो टीचर हैं वो सिट डाउन बोल दिया करते थे कि बैठ जाओ। जब सभी लोग बैठ जाते थे तो फिर उनमें से क्या करते थे भाई, जो हमारे स्कूल के प्रिंसिपल होते थे वो बोलते थे भाई ऐसे भाई बहन खड़े हो जाएं जो कल स्कूल नहीं आए थे। तो भाई उसमें से कुछ लोग खड़े हो जाते थे भाई। तो कभी कभी उसमें से टीचर क्या बोल देते थे कि ऐसे भाई बहन उत्तिष्ठ हो जाएँ जो लोग कल नहीं आए थे। और जब हमारी आ, ये बात पूर्ण हो जाती है फिर बाद में कह देते हैं उत्तिष्ठ, उत्तिष्ठ बोल देते हैं, यानी कि खड़े हो जाओ। तो उत्तिष्ठ का मतलब क्या हो जाता है भाई? उठ जाना, यानी उठना। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका संस्कृत शब्द है, यही बिल्कुल सही जवाब है। अगला क्वेश्चन है कि सिक्सटी फोर, उसके मन में ना जाने कितनी वेदना थी कि वह जोर जोर से उसास ले रहा था। भाई इसका तत्सम बनाना, उसास, उश्वास का मतलब जानते हो क्या होता है भाई? देखो उत्तिष्ठ तो है नहीं, उत्तिष्ठ किसका होता है भाई? उठ का होता है, अभी मैंने आपको बताया था। ऊपर ही किसका होता है भाई? ये तो ऊपर का होता है, है ना। उच्छ्वास हो जाएगा, बिल्कुल सही है, उसास या उच्छ्वास। तो उच्छ्वास कैसा भी आपका तत्सम शब्द है और उसास आपका तद्भव शब्द हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी सिक्सटी फोर का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिए गए वाक्य में उचित देशज विदेशज शब्द का चयन करें। कितने कितने पेशा हो तुम, इसका दर्द भी नहीं समझ में आया भाई, गलत है, पेशा थोड़ी होगा। कितने मलीदा हो, नहीं भाई। कितने बेरहम हो भाई, मतलब तुम्हारे अंदर रहम नाम की चीज ही नहीं है, तुम्हें इसका दर्द समझ में नहीं आया। ऑप्शन नंबर सी बेरहम बिल्कुल सही शब्द है और ये आपका विदेशज शब्द है। अगला क्वेश्चन, दिए गए वाक्य में विदेशज शब्द का चयन कर भाई। कोमल के, कोमल के इयरिंग काफ़ी सुंदर है, कमीशन सुंदर है, कंपनी काफ़ी सुंदर है। भाई देखो कोमल के क्या सुंदर हो सकती है, तो आपको सर कोमल के इयरिंग, इयरिंग जानते हो जो कानों में लगाते हैं तो उसको बोलते हैं इयरिंग काफ़ी सुंदर है। भाई कमीशन से कोई मतलब नहीं, इंटर से कोई मतलब नहीं, कंपनी काफ़ी सुंदर है नहीं, कंपनी काफ़ी, कंपनी कभी सुंदर नहीं होती, कंपनी अच्छी या ख़राब हो सकती है। तो कंपनी की आ, कोमल की कंपनी जो होती है, कंपनी काफ़ी अच्छी है, तो अच्छा शब्द होता तो, तो ये कंपनी ले सकता था, लेकिन इयरिंग है वो कैसे सुंदर है, कान।
अगला देखो भाई, दिए गए वाक्य में तत्सम शब्द का चयन करें। कह रहा है कि मकर ना जाने कब से भिनभिना रही। भाई मकर, मकर भिनभिनाती है, मकर तो ये मगर से हो जाएगा, मस्क नहीं होता, मातुल नहीं। मक्षिका, मच्छिका यानी कि मक्खी, मक्षिका ये तत्सम शब्द, इसका तद्भव क्या हो जाएगा भाई, आपको फिर मक्खी हो जाएगा। और मक्खी क्या करती भी भिनभिनाती है, तो ऑप्शन नंबर डी भाई मच्छिका ना जाने कब से भिनभिना रही है, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। और तत्सम शब्द ही पूछा था जो उसकी इसका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। चलिएगा अभी अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 68, देशज और विदेशज शब्द का यहाँ से आपको चयन करना भी, ठीक है। देशज विदेशज शब्द का चयन करना है। कह रहा है कि आपसे यही फंड है कि आप हमारी बात सुनें, मतलब फंड है भाई, फंड से मतलब नहीं, फंड है जरूर विदेशी शब्द, लेकिन इस, इस लाइन में मैच नहीं खा रहा है। आपसे यही डिग्री है भाई, गलत हो जाएगा। आपसे यही मील है भाई, नहीं, आपसे यही अपील है भाई, क्या बोलोगे, अपील। और अपील जो ये अंग्रेजी भाषा का शब्द है मेरे दोस्त, किसका शब्द है, अंग्रेजी भाषा का शब्द है। तो आप क्या कहोगे भाई, आप क्या कहोगे कि अपील है कि आप हमारी बात सुने। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही जवाब है। Next question, question number 69 कह रहा है कि निम्नलिखित में से प्रश्नों में आपको चार विकल्प दिए गए, उस विकल्प में आपको बताना कि तद्भव रूप पहचानना है। कह रहा है कि हमारे बाग में माली ने फूलों की बहुत ही सुंदर केदारिका बना रखी है। केदारिका ये तत्सम शब्द है, इसका तद्भव। केदारिका जानते हो क्या होता है भाई, माली ने फूलों में, माली ने फूलों की बहुत ही सुंदर केदारिका, केदारिका बोलते हैं दोस्तों क्यारी को। किसको बोलते हैं, क्यारी। भाई बागों की जो क्यारी होती है ना भाई, मिट्टी की जो बना रखते हैं क्यारी, लाइन से कोई चीज़ होती है उसमें क्यारी बना देते हैं, इसमें भाई दूसरे फूल हैं, उसमें दूसरे फूल हैं, तो क्यारियाँ बना देते हैं, तो इसको क्या कहते हैं, क्यारी कहते हैं भाई, ठीक है। और भाई खेत जो होता है, वैसे खेत है तो भाई इसको क्षेत्र कह देते हैं भाई, ठीक है। खेत जो होता है भाई, खेत का यदि मैं बात करूँ, खेत तद्भव इसका तत्सम हो जाता है क्षेत्र, ठीक है भाई, ये भी आपको याद रखना है, छाका खा कर देना है। अगला है क्वेश्चन नंबर 70, दिए गए वाक्य में निरर्थक शब्द का चयन करें। भाई देखो निरर्थक शब्द आपको बताना, मतलब जिसका कोई अपने आप में निश्चित अर्थ ही नहीं होता है, तो वो आपका कैसा होता है, निरर्थक शब्द। भाई देखो इसमें निरर्थक शब्द क्या क्या है कि जाकर थोड़ी चाय वाय बना लो। भाई चाय वाय, भाई चाय तो होता है लेकिन वाय कोई शब्द नहीं, तो चाय वाय कैसा है, ये निरर्थक शब्द बन गया जाके, तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। और यही चाय वाय वाला क्वेश्चन मैंने पार्ट वन में आपको बताया अभी तक कल की क्लास में। अगला क्वेश्चन है कि पूजा पाठ से संबंधित कार्य को नेम से करना चाहिए। भाई नेम, नेम क्या होता है भाई, देखो नेम जो है ये आपका तत्सम और तद्भव शब्द है, इसका हमें तत्सम रूप बताना है। नेम, नेम का हमें क्या बताना भाई, इसका तत्सम रूप। तो नेम का मतलब जानते हो क्या होता है, नियम। मतलब पूजा पाठ से जो संबंधित कार्य होते हैं उसको एक नियम से करना चाहिए, है ना भाई। नेम क्या हो जाएगा भाई, नियम हो जाएगा, बिल्कुल सही है भाई, ऑप्शन नंबर सी। प्रतिदिन नहीं होगा भाई, प्रतिदिन नहीं, नियम बिल्कुल सही है। नियम से क्या होगा मेरे दोस्त, आपको सर नियम बिल्कुल सही शब्द है।
अगला क्वेश्चन है भाई, कह रहा है कि दिए गए वाक्य में उचित देशज विदेशज शब्द का चयन करें। तुम्हारा रिक्त स्थान कल आ जाएगा, तुम्हारा इंच कल आ जाएगा भाई, इंच से कोई शब्द ही नहीं बन रहा है। तुम्हारा मिल आ जाएगा भाई, नहीं, तुम्हारी, तुम्हारा अपील कल आ जाएगा भाई, गलत। तुम्हारा जो ऑर्डर लगा है ना भाई, ऑर्डर, ऑर्डर कैसा भाई, ये अंग्रेजी भाषा का शब्द है, ये किस भाषा का शब्द है, तो आपको सर ये तो अंग्रेजी भाषा का शब्द है, तो ये विदेशी शब्द हो गया। तो ऑर्डर, तुम्हारा जो ऑर्डर था ना वो कल आ जाएगा। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से आपको चार विकल्प दिए गए, इसमें से आपको तद्भव रूप बताना। भाई इच्छू, इच्छू आपका कैसा, ये तत्सम है भाई, छा का खा कर देंगे तो क्या होगा भाई, छह का खा कर देने से ईख बन जाएगा। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही जवाब है भाई, सेवेंटी थ्री का ऑप्शन नंबर सी। ये मैंने आपको कल की क्लास में बताया भी था कि इच्छू को क्या कहते हैं भाई, ईख कहते हैं भाई, छह छत्री का ख बना देना है आपको, ठीक है, बात समझ में आ गई, चलिएगा बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन देखो भाई, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर। सारे क्वेश्चन जो भी आपके अभी तक मैं करवाए हूँ सभी 2024 में आए हुए हैं और 2024 का लेवल देख सकते हो कि तत्सम तद्भव में इससे ऊपर का जो लेवल है वो नहीं जाएगा। बस जो आपको मैंने चीज़ें याद करने के लिए बोली उनको रिपीट करो, रिवीजन करो, बस। इससे ज़्यादा यदि आप चीज़ों को पढ़ने की कोशिश करोगे तो भाई इससे कोई लाभ तो नहीं मिलेगा, लेकिन हाँ यह है कि आपको समय ज़रूर वेस्ट होगा, क्योंकि आपने जितना सीखा ये अपने आप में पर्याप्त है, इससे ज़्यादा नहीं, क्योंकि अब आपको दूसरे सब्जेक्ट को भी तो हमें थोड़ा सा फोकस करना है। तो भाई हिंदी के लिए आप बिल्कुल चिंता ना करो, ना ही रीजनिंग की और ना ही मैथ की। तो मैथ के लिए मैं आपको बता देता हूँ कि मैथ में जो हमारी क्लासें चल रही हैं उनको पर थोड़ा सा बस फोकस करके उनका रिवीजन करते रहो, चीज़ों को समझते रहो, देखते रहो, ठीक है भाई। और बाकी की जो मैथ की स्ट्रेटजी है जिसको नहीं आती उसके लिए एक अलग से वीडियो बना दूंगा। दिए गए वाक्य में निरर्थक शब्द का चयन करना भाई, निरर्थक शब्द जिसका कोई अर्थ नहीं होता भाई। देखो मुझे तमार से काम है भाई, तमार शब्द थोड़ी होता है, तमार कोई मतलब शब्द नहीं, मुझे तुमसे काम है, तुमसे काम है तो ये कैसा गलत हो जाएगा, तमार शब्द कैसा निरर्थक हो जाएगा। दिए गए शब्द में निरर्थक शब्द ज्ञात करें। बाजार से टटमार लाओ भाई, टटमार थोड़ी होता है, ये तो गलत है, टमाटर होता है भाई, बाजार से टमाटर लाओ, टटमार कोई शब्द ही नहीं है। तो ये इसमें से कौन भी टटमार ये कैसा निरर्थक शब्द है, सेवेंटी फाइव का टटमार गलत हो जाएगा। आगे चलते भाई ऑप्शन नंबर डी में देखो टटमार है तो यही आपका सही है। सेवेंटी सिक्स कह रहा है कि दे, उचित देशज विदेशज शब्द का चयन करें। नहीं मुझे तुमसे कोई उम्र नहीं चाहिए भाई गलत, तुमसे कोई इमारत नहीं चाहिए, तुमसे कोई कुर्सी नहीं चाहिए, तुमसे एहसान नहीं चाहिए। बताइए देखो एहसान, भाई किसी व्यक्ति का एहसान नहीं लेना चाहिए, तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही शब्द होगा। कुर्सी से कोई संबंध नहीं, नहीं मुझे तुमसे कोई एहसान नहीं चाहिए, बिल्कुल परफेक्ट आ रहा है इसमें ये शब्द। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से चार विकल्प हैं, इनमें से आपको तद्भव रूप की पहचान करनी। तो अर्ध भाई देखो रिपीटेड है भाई, अर्ध का मैंने क्या बताया था, आधा बताया था, बिल्कुल सही है भाई। अक्षवाट किसको कहते हैं भाई, अक्षवाट होता है अखाड़ा को, अखाड़ा को कहते हैं भाई, ये देखो आ गया पॉइंट मैंने आपको बता दिया, अक्षवाट अखाड़ा को कहते हैं। गोत्र को गोत्र कहते हैं, कहते हैं भाई अपना गोत्र बताओ, ठीक है, तो गोत्र हो जाएगा इसका, ठीक है। और गीत को गिद्ध कहते हैं, आधा यानी कि अर्ध, ठीक है, याद हो गया। अगला क्वेश्चन, दिए गए वाक्य में निरर्थक शब्द ज्ञात कीजिए भाई। कह रहा है कि तूफान की वजह से अनेक पेड़ वेड़ गिर गए भाई, पेड़ और वेड़, तो इनमें से निरर्थक शब्द क्या होगा भाई? आपको सर पेड़ वेड़, जो निरर्थक शब्द है वो क्या भाई? पेड़ और वेड़, ये कैसा, ये निरर्थक शब्द है, यही इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। अब ये किस ऑप्शन में दिया गया, तो ये रहे आपके सामने ऑप्शन, तो आप कहोगे सर ये हो जाएगा आपका वेड़, तो वेड़ शब्द है ये कैसा भी, ये देखो वेड़ है तो पेड़ तो इसमें दिया नहीं है, तो वेड़ वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन सेवेंटी नाइन, भाई कह रहा है कि सूखे मेवे में कुछ मुझे अच्छोट खाना बहुत पसंद है। भाई मैंने आपको कल बताया था अच्छोट ये तद्भव शब्द है, सॉरी ये तत्सम शब्द है, तो इसका भी क्या हो जाएगा, छह का खा कर देंगे तो ये हो जाएगा अखरोट। क्या हो जाएगा भाई? अखरोट। वैष्णो देवी जाते हो अखरोट सबसे ज़्यादा वहीं पर मिलते हैं, चढ़ाए जाते हैं भाई, तो अखरोट बिल्कुल सही शब्द है, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है भाई, अखरोट कहते हैं, अछोट का क्या है, तत्सम है, अखरोट इसका तद्भव रूप हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, आज का दोस्तों हमारा अंतिम और लास्ट क्वेश्चन है, और यह अपने आप में भाई बेहद क्वेश्चन, जो क्वेश्चन थे अस्सी नंबर अस्सी क्वेश्चन थे, ये सभी अस्सी क्वेश्चन आपके 2024 के प्रीवियस ईयर एग्जाम में आए हुए क्वेश्चंस हैं। कह रहा है कि तद्भव रूप पहचानना है। मेरी दादी जी हम सभी बच्चों को हर रात एक नई कथानिका सुनाती हैं। भाई भाई आप सभी जानते हो कि जो दादा दादी होते हैं हमारे, रात्रि के समय कहते हैं भाई दादा दादी से कि कहानियाँ सुनाओ, तो एक कथानिका का मतलब क्या भाई, कहानी की बात हो रही है भाई, कहानी की। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। कथानिका यानी कि कथन यानी कि कही गई बात यानी कि कहानी। Option number D is the right answer. अस्सी का ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अब भाई आप लोग अपना स्कोर हमें ज़रूर बताएंगे कि आप लोगों का क्या स्कोर रहा है, और उम्मीद करते हैं आप लोग, और मैं आपसे बता दूं रियलिटी बात बता रहा हूं भाई, जो बात रियल है उसमें बता रहा हूं भाई। यदि मैं आपसे कहूं कि इसमें आपका स्कोर कितना रहा है, तो यदि मैं स्कोर की बात करूं तो इसमें आप सभी का हंड्रेड परसेंट स्कोर होना चाहिए। ऐसा कोई भी क्वेश्चन नहीं था जिसमें आपको ऐसा लगे कि सर ये क्वेश्चन मुझसे नहीं बनेगा। भाई ये अस्सी के अस्सी बटे अस्सी क्वेश्चंस जो हैं इसमें आपका स्कोर है, तो ये सबसे अच्छी बात है, इसमें आपका यही स्कोर होना चाहिए था। यदि बाई चांस बाई मिस्टेक यदि आपसे कुछ क्वेश्चन गलत हैं तो इसका जो सबसे अच्छा स्कोर मैं अपने अकॉर्डिंग मानूं तो इसमें आपका सेवेंटी एट सबसे बेस्ट स्कोर माना जाएगा। मेरे अकॉर्डिंग जो है सबसे बेस्ट स्कोर यही है। यदि आपका सेवेंटी एट से डाउन है तो इसका मतलब है आपने कहीं ना कहीं आपने गलतियां की हैं। तो सेवेंटी एट वाले भाई वैसे तो सौ परसेंट स्कोर ही आपका जाएगा, और सेवेंटी एट यदि आपका स्कोर है तो अपने आप में ठीक स्कोर है। ठीक है भाई, इससे कम है तो भाई आपको रिवीजन की ज़रूरत है। यदि इससे कम स्कोर किया, जबकि करना तो आपको इतना था भाई, ऐसा क्वेश्चन नहीं था, लेकिन फिर भी मैं आपको बता दूं तो सेवेंटी एट यदि स्कोर है तो अपने आप में ठीक है। यदि सेवेंटी एट से कम स्कोर रहा है तो आपको इस क्लास को दोबारा करने की ज़रूरत जरूर है। ठीक है भाई, तो चलिएगा दोस्तों, तो आज से ये तत्सम और तद्भव का जो चैप्टर है हमने दो क्लासों में कंप्लीट कर लिया, और उम्मीद करते हैं आपकी प्रैक्टिस बहुत ही जोरों शोरों से बहुत ही शानदार तरीके से हो गई होगी। तो अब अगला चैप्टर मैं बता देता हूँ, अगला चैप्टर है हमारा वर्तनी का, तो शुद्ध अशुद्ध पढ़ेंगे। ठीक है, और यही चैप्टर जिसको लगता है कि सर शुद्ध और अशुद्ध वाला जो चैप्टर होता है ये बिल्कुल सरल चैप्टर होता है, तो ये गलतफहमी अपने माइंड से दोस्तों बिल्कुल बाहर कर देना। ये चैप्टर जितना सुनने में सरल लगता है उतना ही ये कठिन भी होता है। ठीक है भाई, तो इस चैप्टर की आप लोग रिवीजन करके आएंगे, शुद्ध और अशुद्ध वाक्य को एक बार देख लेना। तो कल हम शुद्ध और अशुद्ध वाली वर्तनी है उनके बारे में हम आप लोगों से डिस्कस करेंगे। तो कल सबसे पहले इस वर्तनी वाले चैप्टर की हम थ्योरी क्लासेस पढ़ेंगे और इसके बाद इसके जो भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस होंगे उनको डिस्कस करेंगे। ठीक है भाई, तो चलिएगा दोस्तों, तो यहाँ से आज हमारे छः चैप्टर कंप्लीट होते हैं, कल से नया चैप्टर होगा वर्तनी का। तो आज का सेशन आप सभी दोस्तों को कैसा लगा तो भाई कमेंट करके आप लोग हमें ज़रूर बताएंगे। यदि दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को ऑन कर लेना ताकि आपको डेली क्लासेस का notification मिल सके। तो चलिएगा दोस्तों, सभी को जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए सभी को धन्यवाद।